Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज हम बनाएँगे Rooh Afza, जो रूह को खुश कर दे। ये गर्मियों में हमें ठंडक देता है। आप इसे Rose syrup या गुलाब का शरबत भी कह सकते हैं और इसे घर पे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसके लिए मैंने ये 10-11 ऑर्गेनिक रोज़ेस लिए हैं। आप कोशिश करें कि बाज़ार के रोज़ेस ना खरीदें, उसमें केमिकल स्प्रे होती है। अगर आपको इस तरह का देसी रोज़ मिल जाता है ना तो वो बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि इसमें कलर और खुशबू बहुत ही बढ़िया होती है। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले गुलाब की ये पंखुड़ियाँ तोड़ेंगे। इस तरह से हम ये रोज़ पेटल्स तोड़ लेंगे। और ये जो बीच का हिस्सा होता है ना, पराग, ये हल्का सा कड़वा होता है, तो इसे हम बिल्कुल भी नहीं तोड़ेंगे। तो इस तरह से बचाते हुए हम ये सारी गुलाब की पंखुड़ियाँ तोड़ लेंगे और इसे हम फेंक देते हैं। तो इस तरह से मैं सारी रोज़ पेटल्स तोड़ लूँगी। ये देखिए, मैंने सारी गुलाब की पंखुड़ियों को इस तरह से तोड़ लिया। अब हम इसे अच्छे से धोकर स्ट्रेनर में छान लेते हैं। तो ये देखिए, मैंने इन्हें अच्छे से धोकर इस तरह से स्ट्रेनर में डाल दिया ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। अब हम क्या करेंगे, गैस पर इस तरह से एक बर्तन रखेंगे, पतीला। अब हम इसमें ये गुलाब की पंखुड़ियाँ डाल देंगे, क्योंकि हमने इसका रोज़ वाटर तैयार करना है। तो अब मैं इसमें पानी डालूँगी। तो मैंने इसमें एक कप पानी डाल दिया है, टू फिफ्टी एम एल। एक कप पानी हम इसमें और डाल देंगे, टू फिफ्टी एम एल। तो टोटल मैंने इसमें 500 एम एल पानी यानी आधा लीटर पानी इसमें डाल दिया है। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे बॉयल होने देंगे पाँच से छः मिनट के लिए। और गैस पर हम एक पैन रख लेते हैं शुगर सिरप बनाने के लिए। तो इसमें मैं इस कप से मेजर करके ये एक कप चीनी डाल दूंगी, 250 ग्राम्स के इक्वल है। और सेम कप से मेजर करके मैं इसमें डाल दूंगी पानी। तो ये 250 एम एल मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया। तो जितनी मैंने चीनी ली उतना ही मैंने इसमें पानी ऐड किया है। हम एक कप चीनी इसमें बाद में ऐड करेंगे। तो अब हम इसे चीनी को अच्छे से पानी में इस तरह से डिज़ोल्व कर लेते हैं। तो इस तरह से चलाते हुए चीनी को अच्छे से पानी में घुलने देंगे। तो ये देखिए, चीनी अच्छे से पानी में घुल चुकी है। इसे हम लगातार पकाएंगे और इस तरह से ही हम ये चेक कर लेते हैं। ये देखिए, गुलाब की पत्तियों ने अपना कलर और खुशबू धीरे-धीरे पानी में छोड़ दिया है। और ये शुगर सिरप भी हमने गाढ़ा होने तक पकाना है। हमने इसे थोड़ा चिपचिपा हनी की कंसिस्टेंसी तक हमने इसे पकाना है। तो इसे हम पकने देते हैं। इसमें हम आधा छोटा चम्मच सिट्रिक एसिड, जिसे टार्टरिक एसिड या टाटरी या नींबू का फूल या नींबू का सत भी कहते हैं, ये आपको हर ग्रॉसरी स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। और हम इसमें एक चौथाई चम्मच सफ़ेद नमक डाल देंगे।
इन दोनों चीज़ों से ये होगा कि ये प्रिजर्वेटिव का काम भी करेंगे और साथ ही ये चीनी को जमने भी नहीं देंगे, जो चीनी क्रिस्टलाइज हो जाती है वो नहीं होगी इसमें। अब हम इसे चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, फूलों की पत्तियों ने अपना कलर और खुशबू पानी में छोड़ दिया है और ये शुगर सिरप भी हमारा धीरे धीरे तैयार हो रहा है। तो हम क्या करते हैं, इसे छान लेते हैं। ये काफ़ी गर्म है अभी तो हमने इसे छः सात मिनट तक बॉईल किया है। अब हम इसे इस तरह से सावधानी से एक बोल में इस तरह से स्ट्रेनर लगा के इसे छान लेंगे और ये जो गुलाब की पत्तियाँ बने, बचेंगी, इसे आप गुलकंद बनाने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। इस रोज़ वाटर को आप स्किन पे भी यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा होता है हमारी स्किन के लिए भी। अगर आपको रोज़ गुलाब नहीं मिलते हैं तो आप रोज़ एसेंस भी यूज़ कर सकते हैं। गुलाब जल भी डाल सकते हैं आप इसमें और इस, इन पत्तियों को हम साइड में रख देंगे। तो ये लीजिए हमारा होममेड रोज़ वाटर तैयार है। अब हम इसे इस रो, शुगर सिरप में डालेंगे धीरे धीरे। ये काफ़ी गर्म है तो इसे हमने सारा डाल दिया इसमें। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया इसमें, नेचुरल। इसमें थोड़ा सा फ़ूड कलर हम और ऐड करेंगे। ये देखिए, इसे हम पकने देते हैं और हम इसमें डालेंगे home made natural food colour. इसे मैंने बीट रूट से बनाया है, चुकंदर से पानी में घोलकर। तो इसमें मैं ये दो बड़े चम्मच डाल दूँगी। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप बाज़ार का रेड फ़ूड कलर भी इसमें आधा छोटा चम्मच डाल सकते हैं। अब देखिए इसमें कितना बढ़िया कलर आ गया, बिल्कुल मार्केट जैसा। इसमें हमने चिपचिपा होने तक हमने इसे अभी लगातार पकाना है। तो हम इसमें एक कप चीनी और ऐड कर देंगे। एक कप चीनी हमने पहले इसमें ऐड की थी तो टोटल मैंने इसमें आधा किलो चीनी डाल दी है, 500 ग्राम्स। अब हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। हमने इसे तब तक पकाना है जब तक ये चिपचिपा सा नहीं हो जाता। शहद की कंसिस्टेंसी तक हमने बस इसे पकाना है। तो इसे लगातार पकाते हुए मुझे 20 से 25 मिनट हो चुके हैं और ये देखिए, ये कितना बढ़िया से तैयार हो गया है। अब हम इसे ज़्यादा नहीं पकाएँगे वरना ये और थिक हो जाएगा। तो इसे हम ठंडा करके एक बॉटल में फिल कर लेते हैं। तो इस तरह से मैंने इसे एक ग्लास की बॉटल में फिल करके रख लिया है। ये छः महीने तक भी ख़राब नहीं होता है। आप इसे फालूदा, बर्फ़ का गोला, लस्सी, दूध किसी में भी डाल के यूज़ कर सकते हैं। तो आज हम इसे पानी में बनाएँगे। तो इस तरह से हम दो ग्लासेस रख लेते हैं और सर्व कर लेते हैं। तो मैं इसमें इस तरह से आइस क्यूब्स डालूँगी। तो दोनों ग्लासेस में मैं दो दो आइस क्यूब्स डाल लेती हूँ।
और अब हम इसमें डाल देंगे होममेड Rooh Afza. इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही TASTY बनता है। आप इसे ज़रूर घर पे एक बार ट्राई करें। इसमें मैंने वन फोर्थ कप के इक्वल दोनों में डाल दिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें डाल दूँगी ठंडा पानी, चिल्ड वाटर। ये छः महीने तक भी ख़राब नहीं होता है, ये गर्मियों में हमें ठंडक देता है। आप इसे ज़रूर घर पे ट्राई करें। इसे स्पून की हेल्प से मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। इस तरह से हम मिक्स कर लेंगे। तो ये लीजिए, हमारा Rooh Afza तैयार है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करें। Thanks for watching.